हेलो ऑफिसर्स, ADDA247 के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। SBI Clerk के लिए हम तैयारी कर रहे हैं और उसी की तैयारी को ध्यान में रखते हुए आज के सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं SYLLOGISM के कुछ क्वेश्चंस एंड PUZZLE। PUZZLE हमें पता है कि कोई भी एग्जाम रहना दो, Reasoning PUZZLE के बिना अधूरा है, PUZZLE Reasoning में आना ही आना है। ओके, तो PUZZLE हम यहाँ पर एक डिस्कस करने वाले हैं। लीनियर अरेंजमेंट की PUZZLE होगी जिसमें दो वेरिएबल होंगे। ओके, तो दो वेरिएबल की लीनियर अरेंजमेंट आज के सेशन में डिस्कस करेंगे एंड SYLLOGISM के कुछ क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। ओके, तो आगे बढ़ने से पहले जितने भी लोग सेशन देख रहे हैं जल्दी से सेशन लाइक कर दो, अटेंडेंस मार्क कर दो और सब अपने अपने ग्रुप्स में सेशन शेयर कर दो। ओके, अगर आप में से कोई पहली ही बार सेशन देख रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलो ताकि आपको आने वाले सेशंस के अपडेट रेगुलरली मिलते रहे। ओके, चलो तो आगे बढ़ने से पहले मैं थोड़ा सा स्ट्रक्चर बता देता हूं। SYLLOGISM के लिए आपको टाइमर मिलेगा 30 सेकेंड का एंड PUZZLE के लिए टाइमर मिलेगा आपको 2 मिनट का। ओके, तो आपको 30 सेकेंड के अंदर SYLLOGISM का हर एक सवाल सही सही से सॉल्व करना है। 30 सेकेंड थोड़ा सा ज़्यादा टाइम है पर ठीक है। ओके, एंड PUZZLE को 2 मिनट के अंदर सॉल्व करना है। ठीक है, तो चलो इसी को ध्यान में रखते हुए 30 सेकेंड में पहला सवाल हम स्क्रीन पर देखते हैं। सर पहला क्वेश्चन दिखाना टाइमर के साथ प्लीज। ओके, चलो तो फर्स्ट क्वेश्चन एंड टाइमर आपके स्क्रीन पर है, जल्दी से इसको सॉल्व कर लो। चलो आंसर आना चाहिए था वैसे, अब तक 30 सेकेंड की ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए थी इसके लिए। SYLLOGISM अब हमने इतना प्रैक्टिस कर लिया है, इतना प्रैक्टिस कर लिया है कि जैसे ही डायग्राम दिखती है हमें कंक्लूजन सही गलत पता चलना चाहिए, है ना। इतनी प्रैक्टिस अभी इस स्टेज पर होनी चाहिए थी क्योंकि बहुत पहले से हम SBI Clerk के लिए तैयारी कर रहे हैं। ठीक है, तो जो भी स्टेटमेंट दिए है सबसे पहले उसके डायग्राम ड्रॉ करते हैं। Some registers are files. Okay, यहाँ पर दिखाई दे रहा है ये some registers are files, register का कुछ हिस्सा फाइल है। ऑल रजिस्टर्स आर फोल्डर्स, सारे रजिस्टर्स जो है वो फोल्डर्स है। चलो ठीक है, नेक्स्ट हमें दिया है ऑल फोल्डर्स आर कॉलम्स, सारे के सारे फोल्डर्स जो है वो क्या है, कॉलम्स है। ओके चलो ठीक है, ये हमारी डायग्राम बन गई। ठीक है, पहला कंक्लूजन चेक करते हैं। पहला कंक्लूजन क्या दिया था, some registers are not columns. ठीक है, थोड़ा सा सोचो, एक ट्रिक बताई थी कि सारे स्टेटमेंट अगर पॉजिटिव होते हैं तो उससे नेगेटिव कंक्लूजन कभी सही नहीं होता है।
पॉजिटिव स्टेटमेंट से कोई भी नेगेटिव डेफिनेट कंक्लूजन कभी सही नहीं होता है। क्या कह रहा हूं? नेगेटिव डेफिनेट, ठीक है। तो इसको ज्यादा सोचने की जरूरत थी ही नहीं, ठीक है। वैसे हम कैसे चेक करते हैं SYLLOGISM में सारी चीजें? कॉम्प्लीमेंट्री पेयर से चेक करते हैं। ऑल का कॉम्प्लीमेंट्री होता है some not, and some not का कॉम्प्लीमेंट्री होता है ऑल, सम का कॉम्प्लीमेंट्री होता है नो, एंड नो का कॉम्प्लीमेंट्री होता है सम, ठीक है। ट्रिक अप्लाई हो गई, इसीलिए हमें यहाँ पे जाने की जरूरत नहीं पड़ी, ठीक है। नेक्स्ट सेकंड हमें दिया था all folders being file is a possibility, सारे फोल्डर्स फाइल होने के चांसेस हैं, ठीक है। फिलहाल तो देखो फोल्डर का जो हिस्सा फाइल के अंदर नहीं है, फोल्डर का वो हिस्सा जो फाइल के अंदर नहीं है, इसका और फाइल का हमें कुछ भी रिलेशन मालूम नहीं है। तो अगर कुछ भी रिलेशन मालूम नहीं मतलब ये पार्ट यहाँ जा सकता है क्या? बिल्कुल जा सकता है। रिलेशन मालूम नहीं मतलब जो मर्जी चाहे वो पॉसिबिलिटी सही हो सकती है, ठीक है। तो यहाँ पर दूसरा कंक्लूजन क्या होना चाहिए? सही होना चाहिए। फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर यहाँ पर क्या मिलना चाहिए था हमें? Only one, sorry, only two follows, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या आ जाएगा? ओनली टू फॉलोज, ठीक है। चलो आप में से सबको ये क्वेश्चंस का आंसर, ये क्वेश्चन का आंसर सही सही मिला होगा, ओके। हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। सर नेक्स्ट क्वेश्चन दिखाना टाइमर के साथ। ओके चलो आंसर आ जाना चाहिए था, ठीक है। 20-25 सेकेंड के आसपास आंसर्स आने चाहिए, ठीक है। अगर कोई 20 सेकेंड से पहले आंसर निकाल रहा है तो उसका स्पीड एकदम सही जा रहा है, ओके। चलो पहले तो, अ, स्टेटमेंट्स के डायग्राम ड्रॉ करते हैं। All solutions are liquid, okay. All solutions, सारे सॉल्यूशंस जो है वो क्या है? लिक्विड है। Next, no liquid is a mixture, no liquid is a mixture. Next, all mixtures are matters, all mixtures are matter, सारे के सारे मिक्सचर्स जो है वो क्या होने चाहिए? मैटर होने चाहिए। चलो ठीक है, कंक्लूजन चेक करते हैं। पहला conclusion, all solution being matter is a possibility.
All solution being matter is a possibility. ठीक है, सॉल्यूशन का और मैटर का कुछ रिलेशन मालूम है क्या हमें? सॉल्यूशन का और मैटर का कुछ रिलेशन मालूम है क्या हमें? नहीं। ये जो लिक्विड का रिलेशन है ये किसके साथ दिया है? मिक्सचर के साथ। लिक्विड का जो रिलेशन है किसके साथ दिया था? मिक्सचर के साथ। लिक्विड का और मैटर का रिलेशन जहां तक भी पता है वो सिर्फ वहां तक जहां तक मिक्सचर की बाउंड्री है। तो मैटर का जो खुद का पार्ट है उसका और लिक्विड का कुछ भी रिलेशन मालूम नहीं है। मतलब सॉल्यूशन और मैटर का खुद का पार्ट, खुद का पार्ट यानी ये बाहर वाले पार्ट के बारे में मैं बात कर रहा हूं, ठीक है। इसका और सॉल्यूशन का कुछ रिलेशन मालूम है क्या हमें? नहीं, ठीक है। तो इनके बीच में जो चाहे वो पॉसिबिलिटी सही हो सकती थी। तो सारे सॉल्यूशन मैटर के ये वाले पार्ट में आ सकते थे, यहां नहीं जा पाएंगे पर यहां आ सकते हैं क्योंकि रिलेशन पता नहीं। रिलेशन पता नहीं मतलब जो मर्जी चाहे पॉसिबिलिटी सही करो, ठीक है। तो सॉल्यूशन और मैटर का खुद का पार्ट, इनमें कुछ भी पॉसिबिलिटी सही हो सकती थी, ठीक है। पहली पॉसिबिलिटी यहां पर सही हो गई है। दूसरी possibility, no solution is a mixture. No solution is a mixture, conclusion definite है, कंक्लूजन डेफिनेट है, डायग्राम में सही लगता है, ठीक है। डेफिनेट कंक्लूजन डायग्राम में सही होता है तो हम क्या करते हैं, कॉम्प्लीमेंट्री की पॉसिबिलिटी चेक करते हैं, ठीक है। यहां पर नो सही लग रहा था तो किसकी पॉसिबिलिटी चेक होगी? सम की। Some solutions can be mixture, some solutions can be mixture हो सकता है क्या, चेक करो। सारे सॉल्यूशंस है लिक्विड में, लिक्विड का एक भी पार्ट मिक्सचर में नहीं जाएगा तो सम यहां पे सही नहीं हो सकता है, सम सही नहीं हो सकता, ठीक है। सम सही नहीं हुआ, कॉम्प्लीमेंट्री की पॉसिबिलिटी गलत, यानी कंक्लूजन क्या होना चाहिए था, सही होना चाहिए था। सेकंड क्वेश्चन का आंसर होना चाहिए था both conclusion one and two follow, both conclusion one and two follow, ठीक है। चलो, आप में से कितने लोगों को ये ऐसा ही आंसर मिला है ये देख लेना। हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। सर नेक्स्ट क्वेश्चन दिखा देना टाइमर के साथ। क्वेश्चन कट हो रहा है थोड़ा सा, क्वेश्चन कट हो रहा है सर। ओके, टाइम अप। अब यहां पर कंक्लूजन में थोड़ी सी लैंग्वेज की गड़बड़ दिखाई दी हमें, ठीक है। इसको इंटरप्रेट कैसे करना था हम देखते हैं। पहले तो स्टेटमेंट की डायग्राम ड्रॉ करते हैं। Some pages are pens, Some pages are pens, all novels are pages. सारे के सारे नॉवेल्स जो है वो क्या है, पेजेस है, ठीक है। एंड लास्ट दिया था हमें no novel is a book, no novel is a book. Okay, conclusions देखते हैं। पहला कंक्लूजन, ध्यान से पढ़ना, ध्यान से समझना। Some pens if they are novels are also pages. Pen का कुछ हिस्सा अगर नॉवेल है तो उसको पेजेस होना ही चाहिए, ठीक है। देखो, पेन का कुछ हिस्सा अगर नॉवेल के अंदर चला जाता है, पहले कंक्लूजन का मतलब क्या है, some pens if they are novels are also pages. मतलब पेन का कुछ हिस्सा अगर नॉवेल है तो उनको पेजेस होना ही चाहिए। देखते हैं, पेन का कुछ हिस्सा अगर नॉवेल के अंदर आ जाता है, ठीक है, पेन का कुछ हिस्सा मान लो यहां से नॉवेल के अंदर आ जाता है, तो ये डेफिनेटली पेजेस के अंदर होगा ही होगा, है ना। पेन का कुछ हिस्सा अगर नॉवेल के अंदर आ गया तो उसको पेन के अंदर डेफिनेटली होना ही होना है। इसीलिए पहला कंक्लूजन क्या हो जाएगा हमारा यहाँ पर, सही हो जाएगा, ठीक है। जब कभी भी ऐसे थोड़े बहुत लैंग्वेज के वेरिएशन के साथ क्वेश्चंस आते हैं तो सबसे पहले हमें उसका मतलब समझना होगा, ठीक है। जब भी कोई नई चीज एग्जाम में हमारे सामने आ जाए, चाहे प्री हो मेंस हो, ठीक है, जब भी कोई नई चीज हमारे सामने आ जाए, हमारी पहली कोशिश ये होनी चाहिए थी कि उसको एकदम अच्छे से हम समझ पाए, ठीक है। एक बार समझ जाते हैं तो फिर बेसिक प्रोसीजर वही रहती है जो हमने पढ़ी हुई। Okay, next, all books being pages is a possibility. सारे बुक पेजेस हो सकते हैं क्या? ठीक है, बुक के लिए रेस्ट्रिक्शन कहां पर है? नॉवेल में। बुक के लिए रेस्ट्रिक्शन कहां पर है? नॉवेल में। ये पेजेस का जो बाकी का हिस्सा बचा हुआ है यहां पर और बुक का कुछ रिलेशन या रेस्ट्रिक्शन मालूम है क्या हमें? नहीं। पेजेस का बाकी का हिस्सा और बुक कुछ भी रिलेशन और रेस्ट्रिक्शन हमें मालूम नहीं है। इसका मतलब इनके बीच में कुछ भी पॉसिबल हो सकता है, ठीक है। तो सारे बुक पेजेस के अंदर जा सकते हैं क्या? जा सकते हैं। सारे बुक पेजेस के अंदर ये वाले हिस्से में जा सकते हैं। दूसरा कंक्लूजन भी यहाँ पे क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा, ठीक है। उल्टा कहा जाता तो नहीं होता, क्योंकि उल्टे में नॉवल का पार्ट बुक में नहीं आता, ठीक है। तो all pages can be book अगर कहते तो ये गलत होता, पर सारे बुक यहां पर जा सकते हैं, नॉवेल गड़बड़ नहीं करेगा, ठीक है। तो यहां पर थर्ड क्वेश्चन के लिए आंसर क्या आना चाहिए था? Both one and two follows. Okay, both one and two follows तीसरे के लिए आंसर आना चाहिए था। ओके, चलो तो नेक्स्ट क्वेश्चन, फोर्थ क्वेश्चन दिखाना सर टाइमर के साथ।
चलो टाइम अप। ओके, अब देखो टाइम के अंदर कितने लोगों ने इस क्वेश्चन का आंसर निकाल लिया है। देखो पहला स्टेटमेंट हमें दिया है सम डॉक्टर्स आर प्रोफेसर्स। पहला स्टेटमेंट हमें क्या दिया है, सम डॉक्टर्स आर प्रोफेसर्स। दूसरा स्टेटमेंट दिया है ऑल डॉक्टर्स आर इंटेलिजेंट। सारे डॉक्टर जो है वो क्या है, इंटेलिजेंट है। चलो ठीक है। तीसरा दिया है no professor is poor. Okay, no professor is poor. Okay, ऐसे हमारी डायग्राम बनेगी। अब कंक्लूजन्स चेक करते हैं। पहला कंक्लूजन क्या दिया है हमें, at least some doctors being poor is a possibility. ठीक है, एटलीस्ट का यहां पर कुछ वजूद है क्या? नहीं। ठीक है, ये एटलीस्ट का कोई सेंस नहीं बनता है यहां पर। ये सीधा सीधा कंक्लूजन क्या था, some doctors being poor is a possibility. ठीक है, एटलीस्ट को ऐसा ही एक्स्ट्रा दिया था, उससे कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। इसका मतलब क्या है, some doctors being poor is a possibility. Check करते हैं, डॉक्टर का कुछ हिस्सा पुअर के अंदर जा सकता है क्या? ठीक है, अब देखो डॉक्टर का रिलेशन पुअर के साथ हमें सिर्फ यहां तक पता है। डॉक्टर का जो पार्ट प्रोफेसर के अंदर है सिर्फ उसका रिलेशन पुअर के साथ पता है। ये जो बाकी का हिस्सा है उसका और पुअर का कुछ रिलेशन पता है क्या हमें? नहीं। तो बाकी वाले हिस्से में और पुअर में हर कोई पॉसिबल चीज हो सकती थी। ये डॉक्टर का बाकी का हिस्सा था, इसमें और पुअर में हर एक पॉसिबिलिटी एग्जिस्ट कर सकती थी। ठीक है, तो इसमें सम एग्जिस्ट हो सकता है क्या? हो सकता है ना। डॉक्टर का ये वाला पार्ट थोड़ा बहुत पुअर के अंदर जा सकता है क्या? जा सकता है। ठीक है, रिलेशन मालूम नहीं मतलब कुछ भी पॉसिबिलिटी सही कर लो। ठीक है, एक बेसिक SYLLOGISM का पॉइंट होता है। तो पहली पॉसिबिलिटी क्या हो गई यहाँ पे, सही हो गई। दूसरी चेक करते हैं, all doctors if they are professors are also not poor. अब यहां पे थोड़ा और गड़बड़ है। ठीक है, देखो क्या है इसका मतलब समझते हैं पहले अच्छे से। सारे डॉक्टर्स अगर प्रोफेसर है, ठीक है, सारे डॉक्टर्स अगर प्रोफेसर है तो वो पुअर नहीं है।
इसका मतलब क्या था? All doctors if they are professors, सारे डॉक्टर अगर प्रोफेसर हो गए तो वो पुअर नहीं होंगे। ठीक है, इसका मतलब सारे डॉक्टर अगर पुअर के अंदर आ जाते हैं तो क्या वो प्रोफेसर होंगे? नहीं हो सकते हैं ना, नॉट पुअर। ठीक है, तो ये पुअर हो सकते हैं क्या? नहीं पुअर हो सकते हैं। इसका मतलब ये सेकंड भी क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। ठीक है, if all doctors are professor, सारे डॉक्टर प्रोफेसर हो गए तो वो पुअर नहीं होंगे। ऐसा ही ये डायग्राम का इंटरप्रिटेशन है। ठीक है, यहाँ पर दूसरा सही हो जाएगा। फोर्थ क्वेश्चन का आंसर क्या आ जाएगा? Both one and two follows. Fourth का आंसर क्या आना चाहिए था? Both one and two follows. I hope आप सभी को ऐसा ही आंसर मिला होगा और नए-नए स्टेटमेंट्स देखकर आपको उनको टैकल करने की आदत हो गई होगी। ठीक है ना। Banking exam is all about comprehending the new type of information. हर बार एग्जाम में चाहे प्री हो मेंस हो, कुछ ना कुछ चीजें हमें नई देखने को ही मिलती है, स्पेशली अगर वो एसबीआई है। ओके, तो यहाँ पर हम कमांड कैसे ला सकते हैं? नई चीजों की, नई चीजों को समझने की आदत हमें पहले से होनी चाहिए। ठीक है, तो ये आदत हमें बहुत ज्यादा हेल्प करेगी एग्जाम में। ठीक है, खास करके मेंस में। मेंस में चीजें नई होती है मतलब क्या होती है, उन्हीं चीजों को थोड़ा सा अलग वे में रिप्रेजेंट किया जाता है, दैट्स इट, और कुछ नहीं होता है। ठीक है, तो चलो SYLLOGISM के सेट के लास्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। सर लास्ट क्वेश्चन दिखाना टाइमर के साथ प्लीज। चलो टाइम अप। अब यहाँ पर ज्यादा कुछ था नहीं, देखते हैं। रेगुलर हमारा स्टेटमेंट है, रेगुलर कंक्लूजन थे। नो पेपर इज थिन, सबसे पहले तो डायग्राम ड्रॉ करेंगे। No paper is thin, okay, all thins are circular, okay चलो सारे थिन सर्कुलर है। No circular is metal, no circular is metal, पहला conclusion. All metals being thin is a possibility, इसका मतलब क्या होता है? सारे मेटल थिन होने का चांस है। सारे मेटल थिन के अंदर जा सकते हैं क्या? चेक करो।
मेटल पर सर्कुलर में जाने के लिए ही रेस्ट्रिक्शन है, मेटल सर्कुलर के अंदर ही नहीं जा सकता, तो थिन तक पहुँच पाएगा क्या? नहीं पहुँच पाएगा। तो मेटल सारे थिन होना पॉसिबल नहीं है। पहला कंक्लूजन गलत होता है। दूसरा conclusion, some papers are not circular, some papers are not circular, ठीक है, कंक्लूजन डेफिनेट है, कंक्लूजन डेफिनेट है, डायग्राम में सही लगता है, डेफिनेट डायग्राम में सही लगता है, तो क्या करना चाहिए? कॉम्प्लीमेंट्री की पॉसिबिलिटी चेक करनी चाहिए। कंक्लूजन था सम नॉट वाला, सम नॉट का कॉम्प्लीमेंट्री होता है ऑल, तो यहां पर हमें क्या चेक करना चाहिए था? All papers can be circular. Complementary की पॉसिबिलिटी क्या होगी इसकी? All papers can be circular. अगर ये पॉसिबिलिटी सही हुई तो ये कंक्लूजन गलत, अगर ये पॉसिबिलिटी गलत हुई तो ये कंक्लूजन सही। ठीक है, all papers can be circular, सारे के सारे पेपर्स सर्कुलर में आ सकते हैं क्या, चेक करो। ठीक है, पेपर का और सर्कुलर का हमें रिलेशन कहां तक पता है? सिर्फ और सिर्फ यहां तक, ये छोटे वाले सर्कल तक। ठीक है, सिर्फ और सिर्फ यहां तक पता है। ठीक है, पेपर और सर्कुलर का बाहर का हिस्सा, इनके बीच में हमें कोई भी रिलेशन मालूम नहीं है, तो यहां पर सारे पेपर सर्कुलर के बाहर वाले पार्ट में आ सकते थे। ठीक है, देखो ऑल सही हो रहा है, all papers can be circular, all सही हो रहा है मतलब सम नॉट क्या होना चाहिए? गलत होना चाहिए। ठीक है, दूसरा कंक्लूजन यहाँ पे क्या हो जाएगा? गलत। फिफ्थ क्वेश्चन का आंसर क्या आ जाएगा? Neither one nor two follows. ठीक है, neither one nor two follows, ये आंसर हो जाएगा फिफ्थ क्वेश्चन का। SYLLOGISM के पांचों के पांचों क्वेश्चन हमने यहाँ पर डिस्कस कर दिए हैं। आप में से कितने लोगों को यहाँ पर सही समय के अंदर, जो भी टाइम आपको दिया था उसके अंदर पांच के पांच सही मिले हैं, कमेंट करके जरूर बताना। ओके, तो चलो अब हम नेक्स्ट पार्ट की तरफ बढ़ते हैं, जो है हमारा PUZZLE। ठीक है, तो PUZZLE के लिए आपको टाइम मिलेगा दो मिनट का। दो मिनट के अंदर आपको PUZZLE सॉल्व करनी है। ठीक है, PUZZLE का इंट्रोडक्शन मैं एक बार बता दूं आपको। दो वेरिएबल रहेंगे PUZZLE में और बाकी जो कुछ भी चीजें हैं आप लोग पढ़ के उसको सॉर्ट आउट करोगे। ठीक है, तो चलो सर PUZZLE दिखाना टाइमर के साथ, दो मिनट का टाइमर कट रही है PUZZLE। चलो ठीक है, ओके, चलो तो टाइम यहाँ पर खत्म हो चुका है। दो मिनट के टाइम के अंदर क्या आपने ये PUZZLE सॉल्व कर ली है? देखो जरा, एग्जाम में क्लर्क की एग्जाम की बात कर रहा हूँ मैं, क्लर्क प्री में इसी लेवल की पजल्स आने वाली है, ठीक है। क्लर्क का प्री ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं रहेगा, बार बार कहा है मैंने, ठीक है। बस वहाँ पर जो क्वेश्चंस होते हैं वो आसान होते हैं, इसीलिए हमें उनमें स्पीड चाहिए होता है, ठीक है। इजी क्वेश्चन में हमें स्पीड चाहिए और डिफिकल्ट क्वेश्चन में हमें कंसेप्चुअल क्लैरिटी चाहिए, ठीक है। तो इसको ध्यान में रखते हुए प्रैक्टिस अगर हम करते हैं पहले से तो ये चीज़ें हम जल्दी से टैकल कर लेते हैं। ओके, यहाँ पर देखो क्या दिया है, seven persons standing in a straight line facing north at equal distances, not necessarily in the same order, उनका कुछ प्रोफेशन दिया है, चलो ठीक है। तो ये डिस्क्रिप्शन में ये दिया था, सात लोग नॉर्थ की तरफ फेस करके खड़े हैं और उनका कुछ अलग-अलग प्रोफेशन दिया है। सबसे पहले तो हम बेस बनाते हैं, ठीक है, one two three four five six seven, ठीक है। तो ये हमने बेस बना लिया, लोगों के नाम उनके प्रोफेशन यहाँ पे लिखेंगे, वन बाय वन सारे पॉइंट पढ़ेंगे और यहाँ पे रिलेट करेंगे। पहला पॉइंट क्या दिया है, mister Rathod is standing fifth position To the left of mister Rao. Mister Rao के पांचवें लेफ्ट में मिस्टर राठौड़ है। अब देखो, राव को अगर हम यहां पर कंसिडर करते हैं, राव को अगर हम यहां पर कंसिडर करते हैं, एक दो तीन चार पांच, मिस्टर राठौड़ यहां पर आ जाएंगे। राव यहां पर तो मिस्टर राठौड़ यहां पर, मिस्टर राठौड़ और यहां पर कितना खिसक सकते हैं, सिर्फ एक पोजीशन, ठीक है, मतलब राव भी और यहां पर कितना आ सकते हैं, सिर्फ एक पोजीशन। तो राव यहां पर, मिस्टर राठौड़ यहां पर पहली केस, मिस्टर राव यहां पर, मिस्टर राठौड़ यहां पर दूसरी केस। तो पहला पॉइंट अगर हम रिलेट करने जाते हैं तो कितनी केसेस बन रही है यहाँ पर, दो केसेस। मेरे हिसाब से ये तुरंत हमें केसेस कंसिडर करने चाहिए क्योंकि आगे चलकर ये पजल आसान होती है। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, यहाँ पर मिस्टर राव, एक दो तीन चार पाँच, <clears throat> एक दो तीन चार पाँच, मैंने कितने ले लिए, चार और चार आठ, सात थे, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात थे तो सात ही लेने चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर कौन आ जाएगा, आ जाएंगे मिस्टर राठौड़, ठीक है। दूसरी केस क्या बनेगी, यहाँ पर मिस्टर राव और उनके पांचवें लेफ्ट में मिस्टर राठौड़, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच। पहला पॉइंट रिलेट कर दिया है हमने, ठीक है। मैं इसको थोड़ा सा यहाँ पर लिख लेता हूँ, ओके। चलो अब देखो नेक्स्ट पॉइंट पढ़ते हैं। नेक्स्ट पॉइंट क्या दिया है हमें, <clears throat> journalist is standing at the third position to the right of mister Rathod. Mister Rathod के तीसरे राइट में जर्नलिस्ट खड़ा, जर्नलिस्ट खड़ा है। राठौड़ फर्स्ट सेकेंड थर्ड, यहां पे जर्नलिस्ट आना चाहिए। Mister Rathod first second third, यहां पर कौन आना चाहिए, जर्नलिस्ट आना चाहिए, ठीक है। आगे क्या दिया है देखो, mister Bachchan is standing at fifth position to the right of mister Singh. Mister Singh के पांचवें राइट पे मिस्टर बच्चन है, ठीक है। सिंह कहां कहां पर लिख सकते हैं देखो, मिस्टर सिंह यहां तो पॉसिबल नहीं है, यहां पर लेंगे एक दो तीन चार पांच, बच्चन जी यहां पर आ जाएंगे। इस केस में <clears throat> इस केस में मिस्टर सिंह को यहां से आगे लेना पॉसिबल है क्या, नहीं है, ठीक है। मिस्टर सिंह को यहां से आगे लेना पॉसिबल है क्या, नहीं। तो इस केस में मिस्टर सिंह जो है वो यहां पर आ जाएंगे और इनके पांचवें राइट में बच्चन जी आ जाएंगे, ठीक है। इस केस में देखते हैं मिस्टर सिंह यहां पर ले सकते हैं क्या, ले सकते हैं, एक दो तीन चार पांच, यहां पर मिस्टर बच्चन जी आ जाएंगे, ठीक है। अब देखो यहां से आगे मिस्टर सिंह को अगर हम लेते हैं तो मिस्टर बच्चन के लिए हमारे पास जगह नहीं बचेगी, ठीक है। तो यहां पर मिस्टर सिंह जो है वो कंफर्म हो जाएंगे, एक दो तीन चार पांच, यहां पर कौन कंफर्म हो जाएंगे, मिस्टर बच्चन, ठीक है। तो यहां पर इतनी चीजें अभी तक सॉर्ट आउट हो चुकी है। आगे देखते हैं, Mister Sharma is standing second to the left of Mister Mehta. Mister Mehta के सेकेंड लेफ्ट में मिस्टर शर्मा है, मतलब दोनों के बीच में एक का गैप है और एक का गैप छोड़कर अगर हमें लेना है तो यहां पर सिर्फ यही केस पॉसिबल है। ठीक है, मिस्टर मेहता के सेकेंड लेफ्ट में मिस्टर शर्मा थे, तो यहां पर ये केस कुछ ऐसी बन जाएगी, मिस्टर मेहता के सेकेंड लेफ्ट में शर्मा। इस केस में वो कैसा रिलेट होगा, मिस्टर मेहता यहाँ पर और मिस्टर शर्मा यहाँ पर। ठीक है, यहाँ पर बीच में एक पर्सन बचेंगे और जो भी बचे हैं वो यहाँ पर बीच में आ जाएंगे। ठीक है, कौन बचा है, मिस्टर गोयल बचे हैं, तो यहाँ पर मिस्टर गोयल आ जाएंगे। ठीक है, अब हमने लोगों के अरेंजमेंट से रिलेटेड जो भी चीज़ें थी वो सारी यहाँ पर कंप्लीट कर दी है। अब हमें क्या फाइनल करना है, बस उनके प्रोफेशन फाइनल करने। ठीक है, देखते हैं आगे हमें दिया है engineer is standing at the second position to the left of Mister Goyal. Goyal के सेकंड लेफ्ट में इंजीनियर है, फर्स्ट सेकंड यहां पर कौन आना चाहिए था, इंजीनियर आना चाहिए था। मिस्टर गोयल के सेकंड लेफ्ट में इंजीनियर, यहां पे कौन आना चाहिए था, इंजीनियर आना चाहिए था। आगे three persons are standing between engineer and singer. Engineer और सिंगर के बीच में तीन पर्सन, तीन छोड़कर सिंगर लेफ्ट में नहीं हो सकता है, तीन छोड़कर सिंगर लेफ्ट में नहीं हो सकता। एक दो तीन छोड़कर सिंगर कहां पर होना चाहिए था, राइट में। एक दो तीन छोड़कर सिंगर कहां पर होना चाहिए था, राइट में। ठीक है, आगे देखते हैं। आगे हमें दिया है थ्री पर्सन्स, इंजीनियर सिंगर हो गया। Clerk is standing immediate left of engineer. Clerk जो है वो इंजीनियर के इमीडिएट लेफ्ट पे खड़ा है। चलो ठीक है, क्लर्क भाई साहब यहां पर इंजीनियर के इमीडिएट लेफ्ट में खड़े हैं, उनको हमने खड़ा कर दिया। आगे businessman is to the immediate right of manager. Manager के इमीडिएट राइट में बिजनेसमैन, मतलब ये दोनों भी कंसेक्यूटिव आने चाहिए थे। ठीक है, ऊपर की केस में देखो मैनेजर हम तीनों में से किसी भी पोजीशन पर ले ले, क्या उसके इमीडिएट राइट में बिजनेसमैन को रखना पॉसिबल है? नहीं है। तो यहां पर ये केस क्या हो जाएगी, कैंसिल हो जाएगी। केस क्या हो जाएगी, ये कैंसिल हो जाएगी। लास्ट पॉइंट क्या था हमारा, मैनेजर के इमीडिएट राइट में बिजनेसमैन होना चाहिए था। तो यहां पर ये कंफर्म कैसे हो सकता है, मैनेजर के इमीडिएट राइट में बिजनेसमैन, ये ऐसे कंफर्म हो जाएगा यहाँ पर और हमें इस तरीके से ये सॉल्यूशन मिल जाएगा। ठीक है, आई होप आप सभी ने ये पजल इसी अप्रोच से सॉल्व की होगी। ठीक है, यहाँ पर ये पजल जल्दी सॉल्व क्यों हुई, क्योंकि हमने यहाँ पर शुरू में ही केसेस अलग अलग पॉसिबिलिटीज कंसिडर की है। अगर हम अलग अलग पॉसिबिलिटीज शुरुआत में ही कंसिडर नहीं करते तो यहाँ पर हमें इस पजल के लिए बहुत ज़्यादा एफर्ट लेने पड़ते। ठीक है, पॉसिबिलिटीज बनाने से ये पजल एफर्टलेसली सॉल्व हो गई।
ओके, तो प्री की सारी ही पजल्स अगर ऐसे ही हम केसेस बना के सॉल्व करते हैं तो सही समय के अंदर आराम से सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, अब इसके ऊपर हम क्वेश्चंस डिस्कस करते हैं। सर नेक्स्ट स्लाइड दिखाना please. Six question, who among the following is sitting second to the right of manager? Manager के सेकंड राइट में कौन बैठता है? या तो मिस्टर मेहता होने चाहिए या फिर मिस्टर जर्नलिस्ट होने चाहिए। मिस्टर मेहता हमें हमें दिया है ऑप्शन बी में, तो सिक्स क्वेश्चन का आंसर क्या होना चाहिए था? Option B. Seven question, who among the following are the immediate neighbours of the one who is singer? Singer के इमीडिएट नेबर्स हमें पूछे हैं, ठीक है, तो मेहता, राव, पीओ, जर्नलिस्ट, इनमें से कोई भी हो सकता है। क्लर्क एंड बिजनेसमैन ये नहीं है, पहला ऑप्शन गया। पीओ एंड बिजनेसमैन, पीओ है पर बिजनेसमैन नहीं है, दूसरा ऑप्शन गया। जर्नलिस्ट एंड पीओ, ठीक है, तो सी ऑप्शन में हमें आंसर मिलता है। सेवेंथ क्वेश्चन का आंसर होना चाहिए option C. Eighth question, who among the following is sitting exactly in the middle of the row? Line के एग्जैक्टली बीच में कौन बैठता है? देखो मिस्टर गोयल या फिर बिजनेसमैन, ऑप्शन में इनमें से कुछ भी हो सकता है। ठीक है, अगर हम ऑप्शन देखते हैं तो यहां पर मिस्टर गोयल और बिजनेसमैन, बिजनेसमैन हमें मिलता है ऑप्शन बी में। एट्थ क्वेश्चन का आंसर क्या होना चाहिए था? Option B. So next slide please. Who is sitting at the extreme left end of the row? Row के एक्सट्रीम लेफ्ट एंड में कौन बैठता है? मिस्टर सिंह या फिर क्लर्क? ऑप्शन में मिस्टर सिंह दिया है, तो नाइन्थ क्वेश्चन का आंसर क्या होना चाहिए था? ऑप्शन ए। ठीक है, नाइन्थ क्वेश्चन का answer option A. Tenth question, how many persons are there to the left of journalist? Journalist के लेफ्ट में एक, दो, तीन, चार। ठीक है, कौन सा ऑप्शन है? डी। तो टेंथ क्वेश्चन का आंसर क्या होना चाहिए था? ऑप्शन डी। ठीक है, पजल का सॉल्यूशन आपके सामने स्क्रीन पर है। सर स्लाइड हटा देना। तो आज जो हमने क्वेश्चंस डिस्कस किए उनमें से 10 के 10 क्वेश्चन कितने लोगों के सही समय के अंदर सही सही आए, ठीक है, एक बार ये जरूर बताना। पजल्स टैकल करने का अप्रोच आपका दिन ब दिन बेहतर होना चाहिए और आपकी स्पीड पजल में बहुत ज़्यादा इंप्रूव होनी चाहिए। ठीक है, तो आज के सेशन में हमने जो 10 क्वेश्चन लिए थे वो SYLLOGISM और PUZZLE के ऊपर बेस्ड थे। ठीक है, तो चलो आज के सेशन में हम यहीं पर रुकते हैं। आप में से जो भी लोग पहली ही बार सेशन देख रहे थे, चैनल पर पहली ही बार विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना ताकि आपके आने वाले सेशंस कोई भी मिस ना हो। ठीक है, अगर सेशन आपको पसंद आया है तो जल्दी से सेशन लाइक कर दो और अपने सारे ग्रुप्स में सेशन को शेयर कर दो। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। Thank you and have a great time.